राधे राधे। सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोखर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
राधे राधे Sunita Knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम फ्रंट साइड बनाएँगे। ये हमारा कार्डिगन हम बना रहे हैं तो उसका जो बाजू हम पहले बना चुके हैं, बैक साइड भी हमने बना लिया। मैं अभी बताती हूँ ये कैसे बनाया। तो इसमें हमने फ्रंट के फंदे डाल लिए हैं। ये हमारे जो हैं अड़तालीस फंदे हमने इसमें डाले हैं। तो अड़तालीस किस हिसाब से डाले हैं ये हम बताते हैं। तो देखिए ये हमारा पीछे का हिस्सा जिसे हमने अस्सी फंदों से बनाया है। नीचे से हमने सॉरी दस नंबर की सिलाई से बनाया, ऊपर हमने नौ नंबर सिलाई से बनाया, जैसे कि हमने बाजू बनाई, बाजू में डिज़ाइन बनाया, ये हमने सीधा उल्टा बनाया है। और ऊपर हमारे थर्टी थ्री यानी कि तैंतीस फंदे हैं और ये भी हमारी घटाई जो है एक एक फंदे की, जैसे हमने बाजू में घटाई थी सेम हमने इसमें भी ऐसे ही घटाया है, दो फंदे शुरू में फिर एक एक फंदा हर सिलाई पे। तो यहाँ पर हमारे जो है फंदे बचे हैं थर्टी थ्री यानी कि तैंतीस फंदे हमारे बचे हैं। तो इसकी जो लंबाई है बाजू जितनी है तो इसको हमने अभी ये तो हमारा बैक साइड हुआ है तो फ्रंट साइड में हमारे आधा आधा होता है दो हिस्से, क्योंकि हम बनाने वाले हैं कोटी यानी कि कार्डिगन। तो इसमें हमारे चालीस इधर चालीस इधर होंगे, लेकिन फ्रंट में जो है बटन पट्टी के भी एक्स्ट्रा लिए जाते हैं और आगे का हिस्सा थोड़ा सा उभरा हुआ होता है बॉडी का, जैसे कि ब्रेस्ट होती है किसी की या फिर छाती थोड़ी बड़ी होती है, पेट होता है, तो इस हिसाब से हमें थोड़े से आगे फंदे ज़्यादा, जैसे कोई ज़्यादा किसी का बच्चे का पेट बड़ा होता है, हेल्दी बच्चा होता है, तो उसके उस कार्डिगन में थोड़े से फंदे और ज़्यादा आगे डाले जाते हैं। तो ये हमारा एक नॉर्मल बच्चा है, थोड़ा सा हेल्दी है लेकिन नॉर्मल है फिर भी, तो इसलिए हमने जो है पीछे की तरफ अस्सी फंदे डाले हैं और आगे की तरफ जो है हमने आठ फंदे एक्स्ट्रा डाले, यानी कि अड़तालीस फंदे डाले हैं आठ में, जिसमें कि हमारे बटन पट्टी के हैं। जैसे हमारी बटन पट्टी बनेगी दस, यानी कि दस ये जो हमारे फंदों की, तो पांच फंदे इस वाले हिस्से में होंगे, पांच हमारे दूसरे हिस्से में होंगे। तो तीन फंदे हमने एक्स्ट्रा डाल लिए हैं इसमें, यानी कि आठ फंदे हम इसमें लेके चल रहे हैं। तो आप आठ जैसे मतलब कि दोनों तरफ हमने तीन तीन फंदे एक्स्ट्रा ले लिए और हमने बटन पट्टी के आधे फंदे पांच फंदे इसमें लिए, तो हमने इस हिसाब से ये फंदे लिए हैं। तो ये फोर्टी एट फंदे हैं हमारे। तो इसमें हमें जो है नौ सॉरी दस नंबर से हम बना रहे हैं, ऊपर नौ नंबर से बनाएंगे, सेम बॉर्डर बनाएंगे, लेकिन जैसे हमारा ये पूरा बॉर्डर नीचे बन गया तो इसमें हम बटन पट्टी भी हमें साइड में बनानी है। तो ये हम बॉर्डर बिल्कुल मैं आप, आपको ये बॉर्डर इसी वीडियो में बनाना सिखाऊंगी, तो ध्यान से देख लीजिए। पहले भी मैं बना चुकी हूँ, लेकिन ये बटन पट्टी के साथ में हमने बनाना है। इसमें आई कॉर्ड में इस से इसकी बटन पट्टी की जो है फिनिशिंग करूँगी, तो वो कैसे बनाना है, यानी कि हमारा इधर का सीधे हाथ की तरफ का उल्टे हाथ की तरफ का कैसे बनना है, ये भी मैं आपको बताऊंगी।
तो सबसे पहले हमारा ये बटन पट्टी बनाएँगे। तो हमारा इधर की तरफ जो है बटन पट्टी बनेगी और दूसरे वाले हिस्से में हमारी इस तरफ जो है बटन जो Button Hole वाली वो इस तरफ बनेगी। तो हमें कैसे बनाना है, इस तरीके से बनाना है। यहाँ पर हमें बटन पट्टी बनानी है। तो पहले हम दोनों का एक साथ चलेंगे, पहले हम एक हाथ की बना लेते हैं, साइड की बना लेते हैं, फिर दूसरे हाथ की बनाएंगे। और इसमें हमें पॉकेट भी बनानी है, तो पॉकेट मैं अगली वीडियो में सिखाऊंगी। आज हम बटन पट्टी बनाना सीखते हैं। तो देखिए, और साथ में ये देखिए मैं ये सेम फंदे डालने वाली हूँ। तो इसमें हमने क्या करना है, यहाँ पर हमें बटन पट्टी के नहीं बनाएंगे, पहले हम यहाँ पर सीधा उल्टा एक सीधा एक उल्टा ऐसे चलेंगे। तो देखिए पहला फंदा हमने सीधा बुना, एक सीधा आगे किया उनको और एक उल्टा, उनको पीछे किया, एक सीधा उनको आगे किया, एक उल्टा। इस तरीके से हमें यहाँ तक बनाना है। यहाँ पर हम दस फंदे छोड़ देंगे तो यहाँ तक हम बना लेते हैं एक सीधा और एक उल्टा। तो देखिए एक सीधा एक उल्टा एक सीधा करके हम यहाँ आए हैं। तो ये हमारा लास्ट में जो है एक उल्टा फंदा आया है। अब यहाँ पर हमारे दस फंदे हैं बटन पट्टी के। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच दस हो गए। तो यहाँ पर देखिए हमने कैसे बनाना है। उनको पीछे किया और एक फंदा हम इसे बिना बुना ले लेंगे। देखिए इस तरीके से आपने सॉरी इस तरीके से आगे की तरफ से ऐसे आपको उतारना है, क्योंकि अगर हम इस तरीके से लेंगे तो ये क्रॉस हो जाएगा। तो इस तरीके से मैं आपको फिर से दिखाती हूँ। ऐसे है ये, ऐसे अपनी तरफ लेते हुए इसको उतारना है। फिर उनको हमने आगे करना है। बीच में हम सात फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छ और ये सात। ये देखिए यहाँ पर हमने बिना बन मतलब बुना नहीं था, ऐसे उतारा था। एक दो तीन चार पाँच छः सात, दो फंदे लास्ट के रह गए। ये देखिए कैसे बनाना है। उन हमारी आगे की तरफ है और इस फंदे को हम इसी तरीके से उतार लेंगे। देखिए ऐसे उतार लिया हमने और उनको पीछे किया और लास्ट वाला फंदा हमने सीधा बना लिया। बस इतना करना है, बिना बुना उतारा और लास्ट वाला फंदा हमने सीधा बना लिया। अब ये हमारी उल्टी साइड, ये हमारी सीधी साइड थी क्योंकि बटन पट्टी इधर है। अब ये हमारी उल्टी साइड आ गई। तो यहाँ क्या करना है आपको, सिर्फ आपको शुरू के दो फंदों में ही आपको देखना है। पहला फंदा हम बिना बुना इस तरीके से उतार लेंगे, लेकिन इसको थोड़ा सा खींच के रखना है, टाइट रखना है, ऐसे ये नहीं कि लूज छोड़ दें आप, नहीं तो फिनिशिंग नहीं आएगी। और ये हमारा जो है फंदा सीधा है, इसको हम पीछे की तरफ करेंगे और इसको हम इस तरीके से सीधा बना लेंगे, क्योंकि इधर हमने इसे बिना बुना उतारा था, इधर हम बुन रहे हैं, सीधा बना लेंगे। फिर उनको आगे करेंगे और सात फंदे उल्टे बनाएंगे। ये हमारे बटन पट्टी के एक दो तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। तो ये देखिए, बीच में हमारे सात फंदे आ गए। अब यहाँ पर इधर की तरफ़ से हमने जो है फंदा बिना बुना लिया था, यहाँ पर हमें इस फंदे को बुनना है। यानी कि यहाँ शुरू में बस हमें दो फंदों पे चेंज करना, बाकी हमारी सिलाई जो है यहाँ से किस तरीके से बनेगी ये आपको देखने वाली चीज़ है। तो देखिए यहाँ पर हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात हो गए। ये हमारा बिना बुना फंदा, ये देखिए। तो इसको हम यहाँ पर उल्टा बुन लेंगे। यानी कि जब हम उल्टी साइड आएँगे तो हमारे आठ फंदे जो हैं उल्टे बुनेंगे। अब ये देखिए पहला फंदा सीधा है, इसको हमने क्या करना है, ये फंदा उल्टा हमारा बुन गया। इसको सिलाई को ऐसे घुमाना है पीछे की तरफ़ से और इस फंदे को ऐसे उतार के आगे की तरफ़ लाना है और इसको हम फिर सीधा बुनेंगे। ये देखिए, ये हमने सीधा बना लिया। फिर उनको आगे करेंगे, उल्टा फंदा है, इसको हम उल्टा बनाएँगे, उनको पीछे करेंगे और सिलाई को घुमाएँगे। इस तरीके से पीछे से इस तरीके से फंदे को लेके आगे की तरफ़ लाएँगे और सिलाई में डालकर इस फंदे को हम सीधा बनाएँगे। तो अगर आपको थोड़ा सा समझ में ना आए तो मैंने ये बनाना सिखा रखा, मैं लिंक दे दूँगी, फिर भी आप एक बार देखिए। जब उन उल्टा करना है फंदा, जब उल्टा बुनना है तब हमें कुछ नहीं करना, सीधा सा उल्टा बना लेना है। फिर उनको पीछे करना है, जब हमारा सीधा बुनेगा, जब हमें सिलाई को पीछे की तरफ ले जाना है, फंदे को इस तरीके से उतार के आगे की तरफ ला के फिर से सिलाई में डालना है और फिर इसको हमने सीधा बना लेना है। सिर्फ आपको बटन पट्टी के यहाँ से जो बिना बुना फंदा, ये भी हमने उल्टा बनाया है, यानी कि यहाँ पर हमारे आठ फंदे हो गए। उसके बाद हमें ये सीधा उल्टा है सारे हमने इसी तरीके से बनाने हैं। तो ये हमने उल्टा फंदा बनाया, उनको पीछे किया, सिलाई को घुमाया और ये फंदा उतारा और आगे सिलाई में डाल दिया और सीधा बना लिया। तो देखिए इस तरीके से हमारी गोलाई आ गई है। ये देखिए ऐसे हमारे बनेंगे। तो हम पूरी सिलाई इसी तरीके से बना लेंगे। तो ये देखिए हम लास्ट में आ गए हैं। तो उनको आगे किया, उल्टा फंदा उल्टा, उनको पीछे किया, सिलाई को पीछे घुमाया, सीधे फंदे को इस तरीके से उतार के आगे की तरफ लाए, सिलाई में वापस डाला और सीधा बना लिया। बहुत इजी है। फिर हमने इसी तरीके से उल्टा फंदा बनाया, पीछे किया, उल्टा ले गए, सीधा फंदा उतार के लाए, आगे सिलाई में डाल दिया और इसको हमने सीधा बना लिया। लास्ट का फंदा हमारा उल्टा है तो इसे हम उल्टा ही बना लेंगे। तो ये देखिए हमने पहले फंदे डाले, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा बनाया, यानी कि यहाँ से सीधी सिलाई से। फिर यहाँ पर हमने जो है ये देखिए, यहाँ से जो हमारे दस फंदे थे, यहाँ पर हमने एक फंदा बिना बुना लिया, उसके बाद सात फंदे उल्टे लिए और यहाँ पर हमने आई कोड डाला। तो अब फिर उसके बाद हमने यहाँ पर फिर से आई कोड इस जो है हमें इस्तेमाल किया, क्योंकि हमने उसे अच्छी फिनिशिंग आती है। उसके बाद हमने यहाँ से फिर एक सीधा एक उल्टा मोड़कर जो अभी हमने सिखाया वैसे अभी हमारी तीसरी सिलाई जिसमें कि हम जो एक सीधा एक उल्टा है जो फंदे वो यहाँ तक लेंगे और यहाँ पर बटन पट्टी बनाएँगे। इस तरह तीन बार हमें रिपीट करना है, उसके बाद हम इस तरीके से उल्टा उल्टा बनाएँगे और सिलाई भी हम चेंज कर लेंगे उल्टा उल्टा जब बनाएँगे। तो ये देखिए यहाँ पर पहला फंदा हमने इस इस तरीके से बिना बुना ले लिया, उनको आगे किया और ये उल्टा है, इसको उल्टा बना लिया, उनको पीछे किया, जो सीधा है उसे सीधा बनाएँगे, जो उल्टा है उसे हम उल्टा बनाएँगे। इस तरीके से हम बटन पट्टी तक बना लेते हैं। तो ये देखिए एक सीधा एक उल्टा बना लिया, ये देखिए इस तरीके से हमारे फंदे बिल्कुल रेडीमेड लुक दे रहे हैं। अब ये हमारी सीधी साइड है जहाँ से हमने पहले बनाया था, क्योंकि बटन पट्टी हमारी इस तरफ आएगी ये। तो ये देखिए हम लास्ट में आ गए हैं। तो जो बटन पट्टी जैसे हमारी इधर है, ये हमारी सीधी साइड है, जब भी आपको जो है ध्यान रखना है थोड़ा सा। ये देखिए एक उल्टा ले लिया हमने, एक सीधा ले लिया और फिर से एक उल्टा लिया और ये देखिए दस फंदे हमारे, एक दो तीन चार पाँच, दस फंदे हैं। तो यहाँ पर ये फंदा हमने बिना बुना उतारना है। तो यहाँ पर उल्टा फंदा इसको पीछे किया और इसको हमने अपनी तरफ इस तरीके से फंदे को उतार लिया और उनको आगे करके अब यहाँ पर हम सात फंदे उल्टे लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। लास्ट के दो फंदे हमेशा ऐसे ही आपको रिपीट करना, बस कुछ नहीं करना, ये नहीं कि अलग अलग है। अब ये दो फंदे, ये देखिए पहला फंदा हमारा ये इस तरीके से हम उल्ट सॉरी ये आगे ही हमारा रहेगा, इसमें पीछे नहीं करेंगे। इसको हम इसी तरीके से अपनी तरफ करके उल्टी साइड से ऐसे उतार लेंगे और उनको पीछे करके लास्ट वाला फंदा हम सीधा बना लेंगे। ये हमने सीधा बना लिया। फिर ये हमारी उल्टी साइड है, यहाँ से पहला फंदा हम बिना बुना ले लेंगे। ये देखिए ऐसे थोड़ा पकड़ के आपको खींचना है और ये फंदा हमारा सीधा बुनेगा। तो उनको पीछे करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर पीछे की तरफ इसे बुना नहीं है, तो हम सीधी साइड में हम इसे सॉरी उल्टी साइड में हम इसे ऐसे बना रहे हैं। जब हम यहाँ पर बनाएंगे तो पहला फंदा ये हम उल्टा उतारेंगे और लास्ट का जो हम सीधा बुनेंगे और यहाँ पर हम पहला फंदा बिना बुना लेंगे और उसके बाद सेकंड बुनेंगे। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि यहाँ पर छोड़ना है, लास्ट का बुनना है, यहाँ पर पहला लेना है और बीच का बुनना है। तो दो फंदे हमें इसी तरह बार बार रिपीट करने, फिर उनको आगे करने, बीच के सात फंदे हम एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात।
ये देखिए, दो फंदे ये, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब यहाँ पर ये फंदा, यहाँ से हमने सीधी साइड पे से ऐसे उतार लिया था तो यहाँ पर हम इसे बुनेंगे उल्टी साइड में। ये अलग से आपको दिखाई दे जाएगा तो इसको हम उल्टा बना लेंगे। ये देखिए, अब हमें पूरी सिलाई उल्टी उल्टी ही बनानी है, सिर्फ आपको यहाँ पर चेंज करना है सिर्फ आई कॉर्ड बनाने के लिए। बाकी यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें चार सिलाइयाँ बनानी है और यहाँ पर आई कॉर्ड डालते जाना है। तो अब हम इसे पूरी सिलाई को इस तरीके से उल्टा उल्टा बना लेंगे। सिर्फ हमारी बॉर्डर की तीन सिलाइयाँ ही बननी है। अब हम इसको सीधी साइड जब हम आएंगे, हमारी उल्टी साइड है, सिलाई भी हम चेंज कर लेंगे। तो ये देखिए पूरी सिलाई उल्टी बना ली है। अब हम सीधी साइड आ गई, देखिए इधर हमारी बटन पट्टी है। अब हम नौ नंबर की सिलाई इस्तेमाल करेंगे। तो पहला फंदा बिना बुना लेके इस तरीके से आगे की तरफ करेंगे उनको और उल्टे उल्टे फंदे हम बुनेंगे। तो ये हमारे पीछे के यहाँ तक दस फंदे, क्योंकि हमें यहाँ पर एक बिना बुना फंदा लेना होता है, तो दस फंदे बटन पट्टी के छोड़ के यहाँ तक हम उल्टे उल्टे बना लेते हैं इस तरीके से। तो ये देखिए उल्टे उल्टे फंदे बनाते हुए हम बटन पट्टी तक पहुँच गए हैं। ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ तक बना ली हमने। ये फंदा है जो हम बिना बुना लेते हैं और इसके साथ में ये हमारा उल्टा है। तो यहाँ पर ये उल्टा और ये सीधा इसी तरीके से पूरी मतलब आगे के पल्ले में जाएगा। तो ये देखिए ये हमने उल्टा बना लिया और इसे ऊन को पीछे किया और ये फंदा हमने अपनी तरफ करके इस तरीके से उतार लिया, जिससे कि यहाँ पर जो है बहुत अच्छी चेन स्टिच आएगी। और ऐसे उतार लिया हमने। कभी भी आपको ऐसे नहीं उतारना, ऐसे उतारना है। और ऊन को आगे करके बीच के हम सात फंदे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। लास्ट के दो फंदे, पहला फंदा ऐसे ही उतार लेंगे, उनको पीछे करेंगे और लास्ट का फंदा सीधा। और ये उल्टी साइड से पहला फंदा हमने बुन लिया इधर, तो इसको ऐसे ही उतार लेंगे, उनको पीछे करेंगे और सीधा फंदा बनाएंगे। सीधा बना लिया, उनको आगे किया और सात फंदे उल्टे। सॉरी, यहाँ पर मुझे सिलाई चेंज करनी क्योंकि मैं नौ नंबर की लगा चुकी हूँ, तो मैं इनको निकाल देती हूँ। अब मेरी दोनों सिलाइयाँ जो है नौ नंबर की हैं। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। ये फंदा हमारा बिना बुना था, इधर से देखिए। तो इसको भी हम उल्टा ही बनाएँगे क्योंकि हमने सीधी तरफ़ से सीधा छोड़ा था। इसे हमने उल्टा, यानी कि यहाँ पर हमारे उल्टी साइड सात की बजाय आठ उल्टे फंदे हो जाते हैं। और सारे फंदे हम पूरे उल्टे ही बनाएँगे। तो देखिए हमने उल्टी सिलाई बना ली, यहाँ पर एक धारी आ गई है। अभी एक धारी और डालेंगे हम, उसके बाद सीधा उल्टा बनाएँगे क्योंकि हमें सेम ऐसे ही बॉर्डर बनाना है। तो हम यहाँ से उल्टी उल्टी सिलाई यहाँ तक बना लेते हैं, जहाँ तक कि हमें बिना बुना फंदा लेना। तो यहाँ तक हम उल्टे फंदे बना लेते हैं। तो यहाँ पर पहला फंदा हमने इस तरीके से लेना है बिना बुना और फिर उनको आगे करना है और सारे फंदे उल्टे बना लेने हैं। तो देखिए हमने इस तरीके से दो हमारी लाइनें बन गई है, पीछे की भी हम ऐसे उल्टी बनाएँगे अभी, फिर सीधी तरफ़ आएँगे तो हम सीधा उल्टा बनाएँगे। उनको पीछे किया, ये हमारी देखिए बिना बुनी फली जो आ रही है इसको हमने ऐसे बनाया, आगे किया, सात फंदे अपने ले लिए। बस आपको एक तो ये ध्यान रखना है और आई कॉर्ड जो हम डालते हैं किनारे पर फिनिशिंग के लिए, इससे थोड़ी सी पट्टी बहुत सीधी सीधी अच्छी आती है। ये देखिए लास्ट के दो फंदे, फिर मैं ऐसे ही बना लेना, उतार लेना है और पीछे उनको करना सीधा फंदा बनाना। बहुत ही इजी है, आप बहुत ही आराम से आप बना लेंगे। ये देखिए, और ये दोनों तरफ़ से एक जैसी बनती है। फिर पहला फंदा मैंने बिना बुनाए ऐसे उतारा, थोड़ा यहाँ पर हाथ थोड़ा ऐसे खींच लेना है और पीछे उनको किया और फिर सीधा फंदा हमने बनाया, बीच के साथ फंदे बनाए, यानी कि पूरी सिलाई हमारी यहाँ पर उल्टी ही बनेगी। ये बिना बुना देखिए अलग से दिखाई दे जाता है जो हम बुनते हैं यहाँ पर, और ये सीधी फली आ रही है देखिए, बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। तो उल्टी सिलाई बना लेते हैं और यहाँ तक सीधी पर आते हैं, फिर बनाते हैं आगे। तो ये देखिए बॉर्डर बन के तैयार हो गया हमारा। और यहाँ पर ये देखिए हमारी बटन पट्टी कितनी अच्छे से फिनिशिंग आ रही है। ये देखिए दोनों तरफ से एक जैसी है। ये देखिए बहुत अच्छी यहाँ से जो है आई कॉर्ड दो फंदों का है ये हमारा। और ये देखिए कितने अच्छे से यहाँ पर स्टिच आ रही है। तो ये हमारी इसी तरह बिना बुनी चलेगी और इसके साथ वाला फंदा हमें उल्टा ही लेना है, तभी ये नज़र आएगी। तो अब हमारा जो है सीधा उल्टा बनेगा, पहला फंदा बिना बुना लिया। अब हम इस तरीके से जैसे कि हमने पीछे का पल्ला बनाया है ऐसे हम सीधा उल्टा बनाएंगे। बाजू में हमने डिज़ाइन डाला, इसमें हम डिज़ाइन नहीं डाल रहे हैं, इसको हम प्लेन बना रहे हैं। तो इस तरीके से पूरी सिलाई हम बटन पट्टी तक सीधी बनाएंगे। तो ये देखिए हमने सीधी सीधी सिलाई करी, यहाँ आ गए हैं। यहाँ पर हमने ये जो हमारी चेन स्टिच जा रही है यहाँ पर जो बिना बुना फंदा ले रहे थे, इसके साथ वाला हम फंदा उल्टा बनाएंगे, इसको हम उनको आगे करेंगे, इसको उल्टा बनाएंगे और उनको पीछे करके इसको बिना बुना इस तरीके से उतार लेंगे। और फिर बीच के फंदे हमारे जो है बटन पट्टी के साथ फंदे इस तरीके से बुनेंगे। बस हमें ऐसे ही बार बार रिपीट करना है। जब हमें पॉकेट बनानी होगी तब तक हम इसी तरीके से बनाएंगे। लास्ट के दो फंदे, पहला फंदा ऐसे बिना बुना लिया, उनको पीछे किया और सीधा बना लिया।
और पीछे का पहला फंदा बिना बुना लिया और उनको पीछे किया और ये सीधा बना लिया। इसी तरीके से उल्टी सिलाई पूरी हमारी उल्टी बनेगी। सिर्फ यहाँ चेंज होएगा। देखिए कितनी अच्छी हमारी दोनों तरफ से एक जैसे आ रही है। चाहे तो इसको आप इधर का पट्टी बनाओगे तो ऐसे बना लीजिए, तो बहुत इजी है। तो हम इस तरीके से बना लेते हैं जब, और इसके बाद हम ये हमारी, ये देखिए स्वेटर में ऐसे बनेगी, फिर हम इधर की पट्टी बनाएंगे। तो देखिए हमारा इस तरीके से बना है। बटन पट्टी हमने इधर की बना ली है जिस पर हम बटन लगाएंगे। और ये देखिए सिलाई हमारी इस तरफ से हमने बनाना शुरू किया तो यहाँ पर हमारा ये बटन पट्टी बनी है। अब ये देखिए ये इस हाथ की हो गई, अब हमारी इस तरफ की बननी है। तो ठीक इसके साथ में हमारी बटन पट्टी बनेगी। उसके लिए हमने दूसरी सिलाई में 10 नंबर सिलाई में 48 यानी कि 48 फंदे सेम फंदे हमने डाल के तैयार कर लिए हैं। और ये इसके साथ का यानी कि बटन पट्टी यहाँ से शुरू हुई थी, यहाँ बनी है, अब यहाँ शुरू में बनेगी हमारी। तो सेम हमें यही बनाना है जैसे हमारा उल्टी साइड से था, क्योंकि ये हमारी जो है आई कॉर्ड हमने जो बनाया दोनों तरफ से एक जैसा, ये देखिए। तो इसी तरीके से हम इसमें बनाएंगे। इसमें हमने लास्ट में बनाया, इसमें हम शुरू में बनाएंगे। तो ये देखिए पहला फंदा हम इस तरीके से बिना बुना लेंगे। ये हमने बिना बुना ले लिया, उनको पीछे किया और ये हमने सीधा फंदा बना लिया। पहला बिना बुना लिया और दूसरा फंदा हमने सीधा बनाया है। उनको आगे करेंगे। बटन पट्टी के जो ये हमारे इसमें सात फंदे थे, ये फंदे हम लेंगे उल्टे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। और ये जो हमारी स्टिच जा रही है सीधी सीधी, ये हमने लेनी है। तो यहाँ पर हम उनको पीछे करेंगे और इस तरीके से बिना बुना फंदा ले लेंगे, उनको आगे करेंगे और इसके साथ में ठीक हमारा उल्टा फंदा था ऐसे हम उल्टा लेंगे, उनको पीछे करेंगे। बॉर्डर वाली यही हमारा, तो एक सीधा एक उल्टा हम इस तरीके से बना लेंगे, एक सीधा और एक उल्टा, एक सीधा और एक उल्टा। तो यहाँ तक बना लेते हैं। तो देखिए एक सीधा एक उल्टा बना लिया है। यहाँ से बटन पट्टी शुरू करी थी, तो यहाँ पर पहला फंदा उल्टा है, इसे हम बिना बुना इस तरीके से उतार लेंगे। और साथ वाला फंदा हमारा सीधा, जैसे हमने इसमें घुमाया था सेम हम सीधे फंदे को इस तरीके से सिलाई में से उल्टा ले जाएंगे, सिलाई को घुमा के सिलाई से उतार के वापस लाएंगे और फिर सिलाई में डालकर हम इस फंदे को ये देखिए इस तरीके से सीधा बना लेंगे।
फिर उनको आगे करेंगे, उल्टे को उल्टा बनाएँगे, उनको पीछे करेंगे, सिलाई को घुमाएँगे, फंदे को उतार के लाएँगे, वापस सिलाई में डाल देंगे और सीधा फंदा बना लेंगे। जैसे कि हमने पहले बनाया था। तो यहाँ पर बटन पट्टी के ये जो हमने बिना बुना फंदा यहाँ तक उल्टे तक हम इसको इसी तरीके से घुमा घुमा कर बना लेंगे। जैसे हमने पहले बनाया सेम है, ऐसा कोई वो दिक्कत नहीं है। ऐसे गए, ऐसे वापस लाए, सिलाई में डाला और सीधा बना लिया। अगर आपको ये फंदे नहीं बनाने तो आप कोई भी सिंपल फंदे भी मतलब डाल सकते हैं और सीधा उल्टा बना सकते हैं। तो देखिए हम इस तरीके से घुमाकर बिल्कुल लास्ट में आ गए। ये हमारे बटन पट्टी के फंदे हैं, एक दो तीन चार पाँच दस फंदे। तो यहाँ पर हमने ये जो उल्टा फंदा है ये हमने बिना बुना लिया था इस तरफ से, सीधी तरफ से, उसको अब हमने बुनना है इस तरीके से सी उल्टा। और बाकी बीच के सात फंदे उल्टे वो भी बुना लेंगे। एक दो तीन चार पाँच और छः और ये सात, लास्ट के दो फंदे। तो ये पहला फंदा हमारा उल्टा जो है इसको इसी तरीके से उतार लेंगे, उनको पीछे करेंगे और ये लास्ट का फंदा हम सीधा बना लेंगे। सेम हमने ऐसे किया था वैसे ही करना है, बस आपको शुरू करना है। ये यहाँ से आके यहाँ बनाई थी हमने, यहाँ पर हमने शुरू में, बस इतना आपको ध्यान रखना है। तो देखिए हमारी सीधी साइड आ गई है। अभी हमने घुमा के बनाई, एक सिलाई और बनाएंगे, तीन सिलाइयाँ बनानी है। तो ये देखिए पहला फंदा आप बिना बुना ले लेंगे इस तरीके से और थोड़ा खींच के रखना है, एकदम लूज नहीं छोड़ना। उनको पीछे किया और ये सीधा फंदा बनाया, बाकी के बीच के फंदे उल्टे बनाए, सात फंदे हमारे। ये देखिए दो आई कोड डाला हमने, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। ये बिना बुना उतारना है तो उनको पहले पीछे करेंगे, फिर हम इस तरीके से उतारेंगे, फिर उनको आगे करेंगे और ये उल्टा, उनको पीछे किए एक सीधा और एक उल्टा। बॉर्डर वाली सिलाई हम पूरी इस तरीके से बना लेंगे। तो ये देखिए सीधा उल्टा बना लिया हमने, यहाँ पर बटन पट्टी थी, अब ये उल्टी साइड आ गई। हमारी तीन सिलाइयाँ हो गई। अब हम यहाँ पर सिलाई चेंज करेंगे, जबकि हमने बैक साइड में या बाजू में जो है ये जो उल्टी उल्टी सिलाइयाँ भी हमने बनाई, लेकिन ये फ्रंट है, यहाँ पर हमारी जो है साथ में बटन पट्टी चल रही है, इसलिए हमने यहाँ पर सिर्फ तीन सिलाइयाँ दस नंबर से बनाई है। उसके बाद हम नौ नंबर की सिलाई लगा के इसको बनाना शुरू करेंगे। तो अब हमारी सारी सिलाई उल्टी उल्टी बनेगी। इस तरीके से हमें चार लाइनें बनानी है। तो बटन पट्टी तक हम इसी तरीके से उल्टी उल्टी सिलाई बना लेते हैं और सिलाई हमने चेंज कर दी है, जो भी हमने लगानी है वो हमने लगा ली।
तो सेम हम उल्टी उल्टी सिलाई करते हुए यहाँ पर आ गए बटन पट्टी पे। ये फंदा बिना बुना था तो इसको अब हम बुनेंगे। तो ये पूरी सिलाई हमारी उल्टी ही जाएगी, बीच के फंदे भी उल्टे जाएँगे और लास्ट में हमारा बस चेंज होना थोड़ा सा, जैसे पहले किया था अब हमारा रिपीट होता रहेगा ऐसे ही। बाद में हमारी सिलाई जो चार सिलाई हो जाएगी, फिर हम इसी तरीके से सीधा उल्टा बनाएँगे, लेकिन इसमें हम Button Hole भी बनाएँगे। तो ये उल्टा फंदा है, इसको हम इस तरीके से उतार लेंगे, उनको पीछे करेंगे और लास्ट का फंदा सीधा बना लेंगे। तो यहाँ पर भी हमारा इस तरीके से देखिए शुरू हो गया बनना। तो अब हम यहाँ पर भी सिलाई चेंज कर लेंगे अपनी। तो ये देखिए हमने यहाँ पर ये दो धारियाँ डाल ली है उल्टी उल्टी, यानी कि चार सिलाइयाँ। अब यहाँ पर हम Button Hole बनाएंगे। ये आपकी चॉइस है, आप बनाना चाहें तो बना लें, कई लोग नहीं बनाते हैं तो मत बनाइएगा, लेकिन बच्चे हैं जीन्स के ऊपर पहनते हैं तो पूरे बटन बंद कर कर भी पहनते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर एक Button Hole बनाएंगे। तो ये देखिए पहला फंदा बिना बुना लिया, जैसे हम ले रहे हैं हमेशा, उनको पीछे किया और ये सीधा फंदा बनाया, उनको आगे किया। अब ये सात फंदे हमारे यहाँ पर हम एक, दो और ये तीन फंदे हमने बना लिए। अब हम यहाँ पर इस तरीके से उनको सिलाई के ऊपर से ऐसे घुमाएंगे और दो फंदे एक साथ बना लेंगे। तो ये देखिए एक बढ़ गया और यहाँ पर हमारी जाली डल गई, ये हमारा Button Hole बन गया। तो ये हमारे सात के सात फंदे हो गए। ये देखिए इस तरीके से उनको पीछे किया, बिना बुना फंदा इस तरीके से उतारा, उनको आगे किया और एक फंदा हमने इसके साथ में उल्टा लेना है। उसके बाद हम सीधा उल्टा बनाना शुरू कर देंगे। अब ये देखिए हम सीधी सिलाई बना रहे हैं। अब हमारा सेम इसी तरीके से बनना शुरू हो जाएगा। सीधी सिलाई बना ली है। अब यहाँ से उल्टी सिलाई बनाएंगे और यहाँ तक हम फिर Button Hole तक यहाँ पर मतलब बटन पट्टी तक हम जो है उल्टी सिलाई बनाकर फिर आते हैं। तो ये देखिए उल्टी सिलाई हम बनाते हुए आ गए हैं बिल्कुल। ये देखिए ये बिना बुना फंदा इसको हम बनाएंगे उल्टी साइड से। और ये हमारे देखिए सात फंदे, एक, दो, तीन और ये जाली वाला हम इस तरीके से बुनेंगे, चार, पाँच, छः और ये सात। तो ये देखिए Button Hole बन गया हमारा। ये पहला फंदा बिना बुना ले लेंगे और उनको पीछे करके सीधा बना लेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ से एक, दो, तीन, चार ये जो धारियाँ इस पर हमने Button Hole यहाँ पर बनाए। ये देखिए अब बस इसी तरीके से हम रिपीट करते रहेंगे जब तक बनाएंगे, जब तक हमारा जैसे हम सीधे हाथ की पॉकेट, सीधी जो पॉकेट होती है वो बनाएंगे बच्चे के लिए, तो उतना जितना हमें गहरा चाहिए उतना हम बनाकर फिर इसके बाद हम जो है पॉकेट बनाएंगे।
तो अब हमारा इसी तरीके से सीधा उल्टा चलेगा। तो मैंने आपको दोनों साइड की इस तरीके से बता दिए। एक ये देखिए, ये हमारी ऐसे चली, यहाँ पर बटन पट्टी बनी और यहाँ पर हमारी शुरू में। तो ये हमारी दोनों तरफ़ की इस तरीके से बन गई। मैं आपको एक बार और एक एक सिलाई दोनों की एक साथ उतार के दिखाती हूँ, जिससे आपको फ़र्क पता चल जाए कि इसमें और इसमें क्या फ़र्क है। सेम चीज़ है, फिर भी मैं आपको एक बार फाइनल करती हूँ। तो ये देखिए बटन होल वाली है, जिसमें हमने बटन होल बनाया है। इसमें हमने शुरू में कैसे लेना है, पहला फंदा बिना बुना लिया, उनको पीछे किया और सीधा फंदा बना लिया। ठीक है, पहला फंदा बिना बुना लिया, दूसरा फंदा हमने सीधा बना लिया, उनको आगे किया और बीच के हमने पट्टी के साथ फंदे उल्टे बना लिए। ये उल्टे फंदे हो गए। फिर ये हमारा बिना बुना फंदा है, इसको हम उनको पहले पीछे करेंगे, फिर इसे ऐसे लेंगे अपनी तरफ़ से और फिर एक इसके साथ में उल्टा फंदा लेंगे, उनको पीछे करेंगे और इस तरीके से सीधा उल्टा हम इसको बनाएँगे। तो ये हुआ हमारा बटन होल वाली साइड का। सीधा बना के उल्टा बनाकर आ गए हैं और यहाँ पर हम इस तरीके से सारे फंदे उल्टे बुनेंगे, बिना बुना फंदा है ये जो हमारा, ये भी हमारा उल्टा इस तरीके से बुनेगा और यहाँ से ये ऐसे आएगा। तो सारे फंदे उल्टे बुनते हुए लास्ट में ये देखिए, ये फंदा नहीं बुनना, दो फंदों में पहला फंदा नहीं बुनना, उनको पीछे करके लास्ट वाला फंदा बुनना, बस इतना करना आपको। और ये देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आती है। और इसमें हमने क्या किया था, यहाँ से सीधी सिलाई पे आके यहाँ पर हमने आई कोट बनाया। तो देखिए यहाँ से सीधा बनाया, यहाँ पर आ गए हम। तो मैं दोनों ही आपको एक साथ सिखा रही हूँ जिससे कि आपको दिक्कत नहीं हो कि हमें सीधे हाथ का नहीं आया उल्टे हाथ का। ये देखिए बनाते हुए आ गए, पहला फंदा यहाँ उल्टा है, जो ये सीधी सीधी जो हमारी सिलाई जा रही है बिना बुनी, इसके साथ का पहला फंदा उल्टा ही बनाना है। इसको हम इस तरीके से उतारा, उनको आगे किया और बीच के फंदे सारे उल्टे लिए। दोनों मतलब कि सेम है, बस जैसे मैं पहले भी कह चुकी हूँ पोजीशन बस हमारी बदली है। और ये देखिए लास्ट के दो फंदे हैं, इसमें हमारा जो है ये देखिए इस तरीके से ये जो उल्टी साइड में हम बुनते हैं सेम हमारा यहाँ पर सीधी साइड में बुन रहा है। ये देखिए यहाँ पर हम ये इस फंदे को नहीं बुनते, इसको बुनते हैं, सेम हम यहाँ पर करते हैं। ये फंदा पहला नहीं बुना, उनको पीछे किया और सीधा बना लिया, क्योंकि ये हमारा जो आई कोट दोनों तरफ से देखिए एकदम अच्छी फिनिशिंग आ रही है। फिर हम ये उल्टी साइड आ गए, सॉरी, निकल गया। <laughs> ये हम लास्ट वाला बुनेंगे हम। मतलब एक तरफ़ ये सी, इधर इस वाली पट्टी में जो है हमारा ये उल्टी तरफ़ है और इसमें हमारा सीधी तरफ़ है। ये देखिए, दोनों तरफ़ से हमारी अच्छी आ रही है। ये देखिए, यहाँ से फिर हमने पहला फंदा नहीं बुना क्योंकि हमने पहले पीछे से बुन लिया है, उनको पीछे किया और बस सीधा बनाया। और बाकी पूरी सिलाई उल्टी बनेगी। तो ये देखिए हमारी दोनों तरफ़ की जो है ये स्वेटर की बटन पट्टी मैंने आपको सिखाई है और कितनी अच्छी बिल्कुल सीधी सीधी जाती है, फिनिशिंग कितनी अच्छी आती है देखिए। तो मुझे उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। ये देखिए, तो ये आपके ऊपर आप यहाँ पर डिज़ाइन डालें या ना डालें, मेरा सिंपल स्वेटर है, सिर्फ मैंने बाजू में डिज़ाइन डाला है। तो अब हम अगली वीडियो में इसकी पॉकेट के लिए मिलेंगे। तो पॉकेट तक बनाने के बाद फिर आते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। राधे राधे।